Welcome to student. इस वीडियो का टॉपिक रहेगा lyric, जो BA 2nd Semester English subject से संबंधित है और ये हमारा छठा टॉपिक है। इससे पहले हमने पांच, पांच टॉपिक को कंप्लीट कर लिया, जिसमें हमने सोनेट, एलेजी, बैलेड और एपिक, इन सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया है। यदि अभी तक आपने उन टॉपिक्स को कंप्लीट नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आपको लिंक दे दूंगा पूरी प्लेलिस्ट का, आप अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं और या फिर आप चैनल पर जा सकते हैं। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहले हम समझते हैं lyric क्या होता है। lyric एक ग्रीक वर्ड से निकल करके आता है और ये वर्ड है लाइरे। लाइरे एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट समझते हो आप, जैसे हमारी गिटार होती है, हारमोनियम होती है, वीणा होती है, तो वैसे ही ग्रीक्स, ग्रीस में, है ना, यूनान में एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसको बोलते हैं लाइरे, है ना। तो इसी लाइरे वर्ड से निकल करके आता है lyric. लाइरे से ही निकल करके क्या आता है आपका lyric निकल करके आता है, ठीक है जी। और फिर ये lyric क्या कहलाएगा यहाँ पे, पहले ऐसा होता था कि ये जो लाइरे इंस्ट्रूमेंट होता था इसके साथ जो सॉन्ग गाया जाता था उसको lyric बोलते थे। मतलब एक ऐसी पोयम जो लाइरे इंस्ट्रूमेंट के साथ, मान लो कि हमारे यहाँ पे हारमोनियम है, हारमोनियम के साथ जो गाना गाया जाएगा उसको एक अलग नाम दे देंगे, ठीक है। मान लो राग है, राग बोल सकते हैं। वैसे ही लाइरे के साथ जो सॉन्ग गाए जाते थे, जो पोयम गाए जाते थे, उनको lyric बोला जाता था, ठीक है। ये काफ़ी पॉपुलर हो गए हैं, है ना। अभी जितने भी आप गाने सुनते हो उनके साथ म्यूजिक ऐड किया जाता है, जैसे अरिजीत सिंह को आप सुनते हो या ए आर रहमान आप सुनते हो, तो इन जो ये गाते हैं, जो ये शब्द यूज़ करते हैं, जो पोएट्री यूज़ करते हैं, उस पोएट्री के अंदर म्यूजिक ऐड कर दिया जाता है। तो वे जो पोएट्री है जिसके साथ म्यूजिक ऐड किया गया, ये पोएट्री ही lyric है, है ना। तो अरिजीत सिंह जो गाता है वो lyric गाता है म्यूजिक मिक्स करके, ठीक है। चलो, it is a short musical single emotion expression. इसकी खास बात ये होती है, ये शॉर्ट होता है, बहुत लंबा चौड़ा कथा नहीं होती, दस बारह चौदह पंद्रह बीस लाइन का, बीस लाइन भी ज़्यादा होती है, दस बारह चौदह है, जैसे सोनेट होते हैं चौदह लाइन के, लगभग इतना सही होता है, ठीक है। आप अरिजीत सिंह के या किसी और सॉन्ग के कुल लाइनें गिन लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ज़्यादातर तो वहाँ पे रिपीट ही होता रहता है। ओरिजिनली तो चार दूनी आठ, दस बारह लाइन होती है, है ना, चौदह लाइन मान सकते हैं आप। म्यूजिकल होता है, म्यूजिक इसके अंदर ऐड होगा। सिंगल इमोशन एक्सप्रेशन, कोई भी सॉन्ग जो या तो लव थीम पर होता है, लव सॉन्ग होता है, सैड सॉन्ग होता है, तो उसकी एक थीम होती है। तो lyric की अपनी एक थीम होती है। नेचुरल है बिल्कुल, मतलब मुझे किसी फूल को देख कर क्या फील हुआ, मैंने उसी के ऊपर कविता लिख दी, तो नेचुरल है, है ना। मैंने किसी अच्छी सी प्यारी सी चीज़ को देख करके मेरे अंदर इमोशंस पैदा हो गए और मैंने उसको बारे में एक पोएम लिख दी और फिर उसको म्यूजिक के साथ ऐड करके सॉन्ग बना दिया, तो ये lyric हो गया, ठीक है। सब्जेक्टिव होते हैं, सब्जेक्टिव का मतलब होता है ये आदमी, हर आदमी पर अलग-अलग तरीके से डिपेंड करता है। किसी को मान लो कि अरिजीत सिंह का सॉन्ग ज़्यादा पसंद आता है, किसी को ए आर रहमान का, किसी को किसी और का, तो ये पर्सनल है। दूसरा आप ऐसे बोल सकते हैं कि मैं एक फूल को देख करके एक्स पोएम लिख सकता हूँ, एक्स इमोशन मेरे अंदर आ सकता है। दूसरा व्यक्ति उसी पोएम को देख करके उसके अंदर ज़रूरी नहीं कि मेरे जैसे इमोशन पैदा हो, मेरी जैसी इंटेंसिटी में पैदा हो, प्लस माइनस ऊपर नीचे हो सकता है। तो उसी हिसाब से पोएम भी बदल जाएगी, लिरिक्स भी बदल जाएंगे। इंटेंस होता है, इंटेंस का मतलब होता है इसके अंदर जो पैशन इमोशन होता है वो ज़्यादातर स्ट्रॉन्ग होता है। It follows rhyme and meter, इसके अंदर एक राइमिंग स्कीम होती है। भाई यदि किसी पोएम के अंदर राइमिंग स्कीम नहीं है तो उसको गाया भी नहीं जा सकता। मीटर, मीटर का मतलब होता है लेंथ ऑफ लाइन, जो लाइन आप पोएम के अंदर लिखी है उनके एक एवरेज लेंथ होती है, उनके अंदर एवरेज वर्ड होते हैं। मान लो कि एक लाइन तो इतनी बड़ी है, एक छोटी सी है, तो उनको गाओगे कैसे है? तुकबंदी तो बनाने के लिए सेम सी होने चाहिए ना। तो ये इनका जो मीटर होता है लगभग बराबर होता है। इसके कुछ एग्जाम्पल है जैसे एलिजी, ओड, सोनेट, बैलेड। मतलब कोई भी ऐसी पोएम जिसको गाया जा सकता हो, जिसके साथ म्यूजिक ऐड किया जा सकता हो, उसको आप lyric बोल सकते हैं, सिंपल है ना। तो यदि आपको समझ में आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मूव करते हैं अपने एक्सरसाइज की तरफ। क्वेश्चन है आपका कि जो lyric वर्ड है ये कहाँ से निकल करके आता है। अभी हमने पढ़ा है लायरे वर्ड से निकल करके आता है और ये आपका ग्रीक वर्ड है। अगला क्वेश्चन है आपका, lyric was developed in later times by such poets as Tennyson, Swinburne, Keats and. Lyrics को डेवलप किया गया कुछ ऐसे पोएट्स में जिन्होंने टेनिसन थे, स्वाइनबर्न थे, कीट्स थे, और इन्हीं के साथ साथ lyric में कंट्रीब्यूशन दिया किसने, है ना। तो इसका राइट आंसर है आपका पी बी शैली। अगला क्वेश्चन है आपका, lyrics gives expression to, lyrics के अंदर क्या एक्सप्रेस किया जाता है, है ना। तो डेफिनेटली अभी तक यदि आपने ढंग से पढ़ा है तो इसका राइट आंसर है आपका चार ऑप्शन में से सिंगल इमोशन। मैंने एग्जांपल दिया था, या तो लव सॉन्ग होगा, सैड सॉन्ग होगा, या कुछ और थीम हो सकती है, जुदाई का, विदाई का, मिलन का। तो एक सिंगल इमोशन होगा, उसी को एक पोएम में कंक्लूड कर दिया जाएगा, बस उतनी सी बात होगी। lyric is a, lyric क्या होता है आपका, सब्जेक्टिव होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, the lyric originally was composed to be sung with. Lyric किसके साथ गाने के लिए कंपोज किया गया था, बनाया गया था, तो वो लाइरे के साथ किया गया था। अगला क्वेश्चन है, the poem is written of the spur of the moment, it is unpremeditated, unpremeditated, this poem is called. एक ऐसी पोएम जो एक मोमेंट के बारे में लिखी गई हो और पहले से सोची ना गई हो, उसको lyric बोलते हैं। स्पर ऑफ द मोमेंट का समझो, एक इमोशन आया आपके अंदर, उसी इमोशन में, गुस्से में, प्यार में, नफरत में, जो भी इमोशन आपके अंदर आता है, उसी मोमेंट में आपने एक पोएम लिख दी, उसको lyric बोलते हैं। अनप्रीमेडिटेटेड का मतलब होता है बिना सोचे समझे जो भी इमोशन आया कह दिया आपने। अगला क्वेश्चन है, there are two schools of poetry. Poetry के दो स्कूल हैं, दो तरीके हैं, दो विचारधाराएं हैं, ये कौन कौन सी है आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है क्लासिकल और रोमांटिक। एक क्लासिकल है, क्लासिकल का मतलब होता है जो ओरिजिनल पुरानी विचारधारा, और एक रोमांटिक, आप इसको नई विचारधारा बोल सकते हैं, है ना। अगला है which is not a characteristic of lyrics. Lyrics की अपनी एक पहचान नहीं होती, कौन सी पहचान नहीं होती? देखिए ये आपका राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये चौदह लाइन की पोएम नहीं होती जिसमें डेका सिलेबिक, डेका सिलेबिक का मतलब होता है दस सिलेबल्स या पेंटामीटर नहीं होते, पेंटामीटर होते हैं, कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, कोई फिक्स नहीं है इसमें। इसने क्या कर दिया कि लास्ट कर दिया, लास्ट नहीं है, ऐसा नहीं है, ये प्लस माइनस भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, इसमें ऐसी कोई ऐसी बात नहीं है कि ये नहीं हो सकता, ये भी हो सकता है, लेकिन सिर्फ यही नहीं हो सकता। ये शॉर्ट हो सकता है, म्यूजिकल हो सकता है, सिंगल इमोशन एक्सप्रेशन हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन ये सिर्फ यही नहीं हो सकता, इसलिए इसको रिजेक्ट कर दिया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है द lyric डायरेक्टली एक्सप्रेस. जो लिरिक्स है इसके अंदर डायरेक्टली क्या स्पेस एक्सप्रेस किया जाता है, क्या शो किया जाता है? इसका राइट आंसर है आपका poets own thoughts and sentiments. Poet के अपने इमोशंस को प्रेजेंट किया जाता है। इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है which one of the following is example of lyric poetry. इनमें से lyric पोएट्री का एग्जाम्पल कौन सा है? इसका राइट आंसर है stopping by woods on a snowy evening. ठीक है साहब, यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care, God bless you. One second, ये कहाँ चला गया भाई यार, ये कहाँ चला गया?